नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल amazingeducationnews में। दोस्तों, अनुदेशक मानदेय 17000 कोर्ट केस, वो कोर्ट केस जिसकी लड़ाई अभी सुप्रीम कोर्ट में चल रही है। अनुदेशक मानदेय 17000 कोर्ट केस साल 2017 से अनुदेशकों को बकाया है, यानी कि 6 साल बीत चुके हैं और अनुदेशकों को अभी तक उनका 17000 मानदेय नहीं मिला है और इस संदर्भ में अनुदेशकों को इंसाफ भी नहीं मिला है। साल 2017 से साल 2023 आने पर भी अनुदेशक अभी तक अल्प मानदेय पर हैं, जबकि साल 2017 में ही 17,000 मानदेय उनको दिया जाना चाहिए था। बीते रोज अनुदेशक मानदेय 17,000 कोर्ट केस को 6 साल बीत चुके हैं, यानी कि साल 2017 से अब तक 6 साल बीत चुके हैं और अनुदेशक अभी भी उसी स्थिति में खड़े हैं। इस कोर्ट केस के चलते चलते अनुदेशकों के साथ बहुत सारे ऐसे साथी थे, उनके ऐसे भाई बहन थे जो साथ छोड़कर चले गए, यानी कि इंतजार ही करते रह गए कि कब अनुदेशकों को उनका इंसाफ मिलेगा, कब अनुदेशकों को उनका मानदेय 17,000 मिलेगा। लेकिन ना ही मानदेय अभी तक 17,000 मिला है और ना ही अनुदेशकों को इंसाफ मिला है। और ऐसा करते करते हमने अपने बहुत सारे अनुदेशक भाई बहनों को खो दिया। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जिसकी सुनवाई अब 3 जुलाई को है और राज्य सरकार को तब ही जवाबदेही करनी होगी, क्या नतीजा निकलकर आता है। क्या अनुदेशकों को अभी इस कोर्ट केस में एक और लंबी लड़ाई लड़नी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में फैसला इतना जल्दी आना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि अभी बहुत सारी दलीलें पेश करनी होंगी, अभी बहुत सारे, अ, तर्क पेश करने होंगे, उसके बाद ही अनुदेशक मानदेय 17,000 कोर्ट केस का फैसला आएगा। यानी कि अभी भी अनुदेशकों को अपने मानदेय 17,000 के लिए एक लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। ये वीडियो खास मैंने इसीलिए बनाई है कि अनुदेशक मानदेय 17,000 को 6 साल बीत गए हैं और अभी तक अनुदेशकों को इसमें इंसाफ नहीं मिला है। इससे संबंधित जो भी अपडेट निकलेगी वो लगातार मैं अपने चैनल पे आपको दिखाता रहूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें और इस वीडियो को भी लाइक शेयर कर दें। धन्यवाद।